हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बिहार रेल पे। दोस्तों, बिहार में चुनाव अपने चरम पे हैं। दोस्तों, इस चुनावी मौसम में कई तरह की घोषणाएं की जा रही हैं और इसी के साथ साथ जो पुरानी घोषणाएं की गई उसे पूरा जो किया गया है उसका शिलान्यास भी किया जा रहा है। दोस्तों, इन्हीं घोषणाओं में से एक बड़ी घोषणा हुई है Muzaffarpur को लेकर। दोस्तों, घोषणा हुई है कि Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन चलाई जाएगी जो कि चलेगी दिल्ली मेट्रो की तरह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इसी बारे में हम बात करेंगे कि जो घोषणा की है यह किन्होंने किस किसने की है, इसकी क्या महत्वता है और दोस्तों क्या Muzaffarpur में सच में मेट्रो चल पाएगी। दोस्तों, सारी बातें होंगी इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह, बिहार की छोटी छोटी रेल अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं कि Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन चलनी चाहिए या नहीं। और कोई भी सुझाव शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पर जरूर जाएँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ऐसा कि आपको पता होगा कि भारत सरकार देश के कई शहरों को स्मार्ट सिटी बनाने जा रही है और स्मार्ट सिटी के अंतर्गत कई तरह के फंड्स प्रोवाइड किए गए हैं कई शहरों को। दोस्तों, इन शहरों में से Muzaffarpur भी एक शहर है जिसे स्मार्ट सिटी बनाया जाना है। और दोस्तों, कुछ दिनों पहले बिहार सरकार के नगर विकास मंत्री सुरेश कुमार शर्मा जी Muzaffarpur पहुंचे थे और Muzaffarpur में आकर उन्हें कार्यक्रम में भाग लेना था। दोस्तों, जब वहां पे वो आए, उन्होंने भाषण दिया, उन्होंने बताया कि Muzaffarpur का विकास एक स्मार्ट सिटी की तरह हो रहा है। और दोस्तों, उन्होंने यह भी कहा कि यदि इस साल वे चुनाव में जीतते हैं तो निश्चित रूप से अगली बार जब वे आएंगे तो Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन का उद्घाटन करने ही आएंगे। यानी कि उन्होंने क्लियर क्लियर घोषणा कर दी है कि यदि बीजेपी इस बार चुनाव जीतती है, यानी कि वर्ष 2020 का चुनाव, तो Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन चलाई जाएगी as a smart city project के रूप में। यानी कि इसमें जो पैसा लगेगा वो स्मार्ट सिटी के फंड से ही दिया जाएगा। स्मार्ट सिटी के रूप में ही Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन को चलाया जाए। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि Muzaffarpur से बिहार में पहली बार मेट्रो आपको पटना में दिखाई देगी, जिसके लिए काम भी शुरू हो चुका है। दोस्तों, ये तो हो गई मंत्री जी की घोषणा जो उन्होंने किया। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि मंत्री जी घोषणा के बाद क्या Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन चल पाएगी? तो दोस्तों, इसका जवाब है हाँ, Muzaffarpur में बिल्कुल मैट्रो ट्रेन चल पाएगी। दोस्तों, यहाँ पे जो मैट्रो ट्रेन का निर्माण किया जाएगा वो स्मार्ट सिटी फंड के अंतर्गत जरूर किया जाएगा, क्योंकि स्मार्ट सिटी बनाने की जो योजना है उसमें मेट्रो को भी शामिल किया गया है। दोस्तों, इसमें सिर्फ मेट्रो को शामिल नहीं किया गया है, इसमें आवागमन के तीव्र साधनों का भी उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों, इसमें हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन चलेगी। लेकिन दोस्तों, यदि यहाँ पे नेताओं का योगदान हो जाए या फिर नेता इसमें सक्रिय हो जाए तो यहाँ पे काम तेजी से होगा, जिससे जल्द से जल्द Muzaffarpur में मैट्रो ट्रेन चल सकती है। और दोस्तों, यहाँ पे जो बयान आया है वो नगर विकास मंत्री जी का आया है, जिस, जिसके जिम्मे स्मार्ट सिटी की योजना है। तो दोस्तों, यहाँ पे हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि उनके द्वारा की गई यह घोषणा बिल्कुल सच साबित होगी, चाहे वो आज साबित हो या फिर आने वाले सालों में शामिल हो। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।